Good morning to all of you. So today is 13 January and चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमारा आज का Editorial Analysis. तो जो फर्स्ट एडिटोरियल है आज का, it is entering a new year of uncertainty. तो बेसिकली इस एडिटोरियल में जो आने वाले साल में 2023 में हमारे जियोपॉलिटिकल, अ, जो इश्यूज हैं और इंडिया का क्या रिलेशनशिप रहेगा अपने नेबरहुड्स के साथ और क्या जो वर्ल्ड के कंट्रीज हैं वो कहाँ जा रहे हैं, क्या हो सकता है क्या नहीं, बेसिकली उसको एक इन्होंने प्रेडिक्ट किया है। Okay, the Russia Ukraine conflict which erupted in February 2022 has become a major disruptor of existing order. In turn it has led to one of the largest population shifts in modern time. तो ये हमें पता है कि ये, अ, क्या सारा ये सीन चला हुआ है। What possibility could not have been anticipated was an extraordinary display of Ukrainian nationalism, है ना, क्योंकि ये हमने कल भी डिस्कस किया था कि जैसे ही ये वॉर शुरू हुआ तो सबको लगा कि मतलब यूक्रेन तो कहाँ ही डिफेंड कर पाएगा रशिया को, लेकिन हमने देखा कि यूक्रेन ने बहुत अच्छा रेसिस्ट किया है। तो ये एक बहुत ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी चीज़ हुई, बहुत ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी बात हुई। तो फॉल आउट्स ऑफ द वार, और वॉर के साथ हुआ क्या है, क्या क्या हो सकता है। तो सबसे कह रहे हैं कि इन द प्रेजेंट केस, अ, ये वॉर जो है अगर ये एस्केलेट हुई, अगर ये बढ़ी, तो ये दो चीज, दो बातें हो सकती हैं। वर्टिकली या तो वॉर जो है वो बढ़ सकती है या हॉरिजॉन्टली। वर्टिकली का मतलब ये है कि अब इसमें न्यूक्लियर वेपन्स का यूज हो सकता है अगर होगा तो। ये these are just predictions, okay. तो इन्होंने अपने लेवल पे प्रेडिक्ट किया है, ये ऐसा कुछ फाइनलाइज नहीं है कि ऐसा होगा ही, कि अगर वर्टिकली देखें तो अब आगे इसमें क्या हो सकता है कि यूज ऑफ न्यूक्लियर वेपन्स हो सकता है। एंड हॉरिजॉन्टली देखें कि न्यू फ्रंट्स, न्यू फ्रंट्स मतलब और ज़्यादा लोग जो हैं वो इसमें आ सकते हैं और ज़्यादा कंट्रीज जो हैं इसमें पार्टिसिपेट कर सकती हैं। तो ये कुछ भी दोनों की, दोनों ही चीज़ें हो सकती हैं। Unexpected incidents could result in dangerous outcomes. The specter of all out war is om-, ominously present. कि सारे के सारे इसमें वॉर में इन्वॉल्व हो सकते हैं और डेंजरस आउटकम्स हो सकती हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। ओके, उसके बाद हम देखते हैं कि अब वर्ल्ड में जो है काफ़ी कुछ चेंज हो रहा है, ठीक है। There was having a major fall out in पूरे वर्ल्ड में एक इकोनॉमिक, अ, अनसर्टेनिटी चली हुई है। तो वेस्ट ने जो है, वेस्टर्न कंट्रीज ने रशिया के ऊपर कई तरह के सैंक्शंस लगा दिए हैं। उसमें एक सैंक्शन स्विफ्ट है। स्विफ्ट जो क्या है, इंटरनेशनल मैसेजिंग सिस्टम है, Banking मैसेजिंग सिस्टम है। तो जो भी इंटरनेशनल हमारी, अ, बैंक की ट्रांजेक्शन्स होती हैं वो स्विफ्ट के थ्रू मैसेजेस उसके भेजे जाते हैं। तो दिस इज, अ, तो रशिया को इसमें से निकाल दिया गया है। और उसके बाद रशिया में एनर्जी क्राइसिस हो गया है क्योंकि रशिया के जो ऑयल है उसको ब्लॉक कर दिया गया है। यूक्रेन से भी ये सब एनर्जी क्राइसिस हो रहा है, ऑयल का प्राइस जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, रशिया जो है ऑयल को एज अ वेपन यूज़ कर रहा है। तो ये इकोनॉमिक क्राइसिस जो है पूरे वर्ल्ड में एक तरीके से चला हुआ है। और इसी टाइम पे हमने कल भी डिस्कस किया था कि चाइना जो है वो रशिया का बेस्ट फ्रेंड बन गया है। China has chosen this time to deepen its strategic ties with Russia.
Both countries have said their relations are enjoying the best period in their history, है ना, ये हमने देखा भी है। और अब चाइना के जो ताइवान के ऊपर कंसर्न्स हैं और टाइम चाइना ताइवान को कैसे देखता है, और वेस्टर्न कंट्रीज के भी अब यूएस के भी देखे तो इनको सभी को यही डर है कि अब चाइना जो है वो ताइवान के ऊपर ना अटैक कर दे, तो वो अब देखना पड़ेगा कि क्या होगा। तो ये these are predictions. एक और चीज़ जो हुई है कि अब ये वॉर हो गई है तो अब इस वजह से जो कंट्रीज हैं उन सबका जो डिफेंस के ऊपर खर्चा है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। As 2023 has dawned and the arc of instability increases, what is also becoming evident is a massive increase in defense spending by almost every country. European countries such as Germany and France, they have announced substantial increase in defense spending. Japan has already declared that it would raise its defense budget to 2% of GDP in view of threats posed by China and North Korea. India भी यही जो है फॉलो कर सकता है, ओके, यही कर सकता है। उसके बाद ये है कि, अ, इंक्रीज डिफेंस बजट्स जो हैं ये हमारे डिफेंस रिलेशनशिप्स को ऑल्टर करेंगे और एक तरह से ये हमारी स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी जो हम कहते थे कि वो भी उस चीज़ को भी थ्रेटन करेंगे। नए स्ट्रेटेजिक अलाइनमेंट्स बन सकते हैं करंट वर्ल्ड ऑर्डर में, कहाँ बायलेटरल मल्टीलेटरल क्या होगा ये कुछ नहीं पता। जो नॉन अलाइन कंट्रीज थी वो अब नॉन अलाइन रहेंगी नहीं रहेंगी, nobody can say anything about it. Okay, the pace of history will accelerate in 2023 with the war in Ukraine being a major contributing factor. A case in point may be India's reliance on Russian military equipment. कि पहले जैसे हम देखते थे कि अब खैर चेंज हो गया कि इंडिया जो है वो रशिया के मिलिट्री इक्विपमेंट्स के भी ऊपर ही ज़्यादा रिलाई करता था, लेकिन अभी हम देखते हैं कि रशिया यूक्रेन वॉर में हमें पता चल गया कि जो रशियन इक्विपमेंट्स हैं वो कोई बहुत अच्छी क्वालिटी के नहीं है। This could change with Russian equipment faring poorly against the latest Western weaponry in the Ukraine conflict. कोई बहुत अच्छी क्वालिटी के नहीं है। India may well consider looking elsewhere. India जो है अब और कंट्रीज की तरफ भी जा सकता है डिफेंस का इंपोर्ट करने के लिए, और हो भी रहा है। इंडिया जो है अब नॉन अलाइनमेंट से मल्टी अलाइनमेंट की तरफ जा रहा है और अपने डिफेंस टाइज स्ट्रेंथन कर रहा है। तो जैसे क्वाड ग्रुप है यूएस, ऑस्ट्रेलिया, जापान, इंडिया का, इसमें भी इंडिया जो है अपने डिफेंस टाइज जो है बहुत अच्छे स्ट्रेंथन कर रहा है, और जिस वजह से इंडिया और चाइना के बीच में टेंशन्स भी थोड़ी सी बढ़ गई हैं। ओके, उसके बाद हम देखते हैं कि अदर देन दिस इंडिया जो है अपने फ्रांस के साथ भी टाइज जो है वो अच्छे सेटल कर रहा है। ओके, अब हम देखते हैं स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी। जो स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी होती है इंडिपेंडेंस की, हम अपने लेवल पे ही काम करेंगे, हम किसी दूसरे का इन्वॉल्वमेंट नहीं करेंगे। तो अब हम देखते हैं कि ये चीज़ जो है वो चेंज हो रही है। अब जैसे यूक्रेन था, अब यूक्रेन रशिया की वॉर हो रही है तो यूक्रेन कोई स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी वाला मुद्दा रह नहीं गया, क्योंकि इसको US, NATO countries, European countries सारी की सारी सपोर्ट कर रही हैं यूक्रेन को। तो यहाँ पे स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी वाली जो चीज़ है it may lose the meaning, क्योंकि ये चीज़ खत्म हो गई है। अभी भी कल को इंडिया के ऊपर भी अगर चाइना जो है अटैक करता है तो इंडिया को भी ये चीज़ जो है हेल्प लेनी पड़ सकती है बाकी कंट्रीज से। तो ये स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी वाला फैक्टर जो ये डेफिनेशन है ये खत्म हो सकती है आने वाले दिनों में।
इंडिया के नेबरहुड्स की अगर बात करें तो इन्होंने बोला है कि चाइना में तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो कोविड नाइन्टीन की वजह से बहुत मेजर जो है इकोनॉमिक फॉल आउट चला हुआ है और वो चलेगा ही चलेगा, तो चाइना में यही सबसे बड़ी बात हो रखी है। दूसरी बात यह है कि चाइना जो है, अ, कोई भी कॉन्फ्लिक्ट में अभी शायद ना ही पड़े क्योंकि वो अपना कोविड जो का जो सीन है उसको कंट्रोल करना चाहता है। ओके, उसके बाद है for India the altered shape of international order leaves the little room for comfort, क्योंकि चाइना और रशिया जो है फ्रेंड्स बन गए हैं, चाइना पाकिस्तान जो है वो फ्रेंड्स हैं, तो ये चाइना इंडिया को थोड़ा सा इसमें से प्रॉब्लम्स रहेंगे ही। और चाइना इंडिया बॉर्डर जो टेंशन है वो कह रहे हैं वो लाइव ही रहेंगे, ठीक है, जैसे अभी जेंगजी में हुआ तो ये रहेगा ही रहेगा, कोई भी मेजर कॉन्फ्लिक्ट शायद ना हो लेकिन ये छोटे मोटे कॉन्फ्लिक्ट जो है वो चलते रहेंगे। पाकिस्तान खुद अपने इकोनॉमिक क्राइसिस में चला हुआ है और पाकिस्तान कोई हमें 2023 में कोई मेजर थ्रेट पोज करेगा इसका अभी डाउट है, क्योंकि वो खुद अभी बहुत ही एक सीरियस सिचुएशन में है। तो पाकिस्तान, अ, डायरेक्ट कोई थ्रेट ना करे लेकिन वो वही टेररिज्म एक्टिविटीज को सपोर्ट करता रहेगा। नेपाल में भी नई गवर्नमेंट आई है जो कि ये कह रहे हैं कि हमारे गवर्नमेंट चाइना की तरफ ही है, तो वो इंडिया के लिए एक इशू हो सकता है। अफगानिस्तान में भी तालिबान का एक इशू चला हुआ है। बांग्लादेश श्रीलंका के साथ जो चला हुआ है वो वैसे ही चलेगा। तो ओवरऑल देखा जाए तो वेस्ट एशिया के साथ भी हमारे रिलेशनशिप जैसे हैं वैसे ही रहने वाले हैं इस, इस साल भी। All the indication that while terrorism जो है ये रहेगा लेकिन मेजर अटैक्स होने की पॉसिबिलिटी नहीं है। Okay, hence the world need may not to be not on its guard in 2023। तो ये एक प्रेडिक्शंस दी गई हैं कि क्या-क्या हो सकता है आने वाले टाइम में, एक साल में इंडिया का क्या-क्या जो, अ, स्टैंड है वो रहने वाला है, क्या-क्या हमारे नेबरहुड्स रहने वाले हैं और वर्ल्ड जो है वर्ल्ड का ऑर्डर कैसे चेंज हो सकता है इस एक साल में। क्लियर? सो इतना ही है इस एडिटोरियल में। नेक्स्ट जो एडिटोरियल है आपका आज का, it is about capital Stalemate. तो ये एक पुराना इशू एलजी ऑफ दिल्ली का है ना, एंड जो वहाँ का चीफ मिनिस्टर है उनके बीच में हमेशा ही किसी ना किसी मुद्दे को लेकर कोई ना कोई, अ, कंट्रोवर्सी हो जाती है। तो अभी भी वहाँ पे यही हुआ है। तो सबसे पहले जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट है वो है हमारे लिए सिक्सटी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट। ये मेंस में भी आ सकता है, प्रीलिम्स में भी आ सकता है। तो इसमें बेसिकली एक्ट के अंडर दो आर्टिकल्स ऐड किए गए, two thirty nine A A and two thirty nine A B, जिसमें दिल्ली को एक स्पेशल स्टेटस दिया गया। तो टू थर्टी नाइन ए ए के under union territory of Delhi को national capital territory of Delhi बना दिया गया and it will be, uh, administered and shall be known by lieutenant governor. इसमें एक लेजिस्लेटिव असेंबली भी बनाई गई दिल्ली की और सारे के सारे मैटर्स जो हैं स्टेट लिस्ट के वो दिल्ली के अंडर कर दिए गए, लेकिन तीन मैटर्स को छोड़ के, that is public order, police and land. तो ये किसके अंडर होंगे? ये सेंटर के अंडर। बाकी का सारे के सारे जो स्टेट लिस्ट के मैटर्स हैं वो दिल्ली गवर्नमेंट उनके ऊपर लॉ बना सकती है।
इसमें यह भी कहा गया कि दिल्ली में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होगा और जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं वो ten percent total number of members in the assembly से ज़्यादा नहीं होंगे। तो वहाँ पे सेवेंटी सीट्स हैं इस टाइम पे, तो जो इसका टेन परसेंट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स जो है वो सेवन ही हो सकते हैं including the chief minister. Okay, article two thirty nine A B में कहा गया कि president may be may by order suspend the operation of any provision of article two thirty nine A A. वो कभी भी इसको सस्पेंड कर सकता है, वही जैसे प्रेसिडेंट रूल लग सकता है वैसे ही यहाँ पे प्रेसिडेंट अपना रूल जो है लगा सकता है। ठीक है, तो ये सीन दिए गए हैं। तो बेसिकली दो अथॉरिटीज बन गई, एलजी एंड ये वाला आपका चीफ मिनिस्टर या फिर गवर्नमेंट जो बन गई है। तो लेकिन कोर्ट ने भी बार बार बोला है कि एलजी जो है वो इंडिपेंडेंटली काम नहीं कर सकता, उसको काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के अकॉर्डिंग ही काम करना है। Uh, लेकिन ये हम देखते हैं कि ऐसा नहीं हो रहा, वहाँ पे बार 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 दोनों के बीच में कोई ना कोई झगड़े जो हैं वो चले हुए हैं। The victory of Aam Aadmi Party, अभी रिसेंट म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन दिल्ली के इलेक्शंस हुए तो उसमें एनसीटी जो ये दिल्ली की गवर्नमेंट है वो जीत गई, तो गवर्नर और उनके बीच में फिर लड़ाई हो गई। The most recent flashpoint between Chief Minister Arvind Kejriwal and Lieutenant Governor Vinay Kumar Saxena came ahead of 6 January में मेयर के इलेक्शंस हुए। तो इसमें ये होता है कि जो जो आपको अपॉइंटमेंट्स करनी होती हैं वो जो एज बेस्ड होते हैं, सीनियर बेस्ड काउंसलर्स को ही प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स बनाया जा सकता है। लेकिन वहाँ के जो आपके एलजी हैं उन्होंने ये चीज़ को फॉलो नहीं किया, इस कन्वेंशन को फॉलो नहीं किया और उन्होंने टेन जो है वो एल्डरमैन जो है अपॉइंट कर दिए जो कि सीनियर मोस्ट नहीं थे। तो अब वहाँ की जो गवर्नमेंट है उनका ये कहना है कि लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को इग्नोर कर रहे हैं और अपने लेवल पे ही ब्यूरोक्रेसी को ऑर्डर्स जो है इशू कर रहे हैं। तो ये कह रहे हैं कि जो गवर्नर है उसके सिर्फ और सिर्फ पुलिस, पब्लिक ऑर्डर और लैंड के तीन मैटर्स के ऊपर ही पावर्स हैं, लेकिन जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं वो एक तरीके से सब कुछ ही कर रहे हैं बिना हमारी परमिशन के। Okay, lieutenant governor sought a meeting, तो इसमें एलजी का कहना है कि हमने तो भाई चीफ मिनिस्टर से मीटिंग करने को कहा था, लेकिन चीफ मिनिस्टर ने मीटिंग करने से मना कर दिया। अक्टूबर तक इनकी वीकली मीटिंग्स होती थी, लेकिन अभी इनकी मीटिंग्स भी नहीं हो रही। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है भाई अपना थोड़ा समझदारी से काम लो, मिलजुल के काम कर लो, लेकिन ऐसा हम देख रहे हैं कि वहाँ पे पॉलिटिकल टेंशन जो हैं वो चली हुई हैं। ठीक है, तो ये हमेशा ही चलती रहती हैं। तो ये आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, सिक्सटी नाइन्थ अमेंडमेंट एक मेंस में पूछा भी जा सक चुका है और प्रीलिम्स के लिए भी इम्पोर्टेंट है। क्लियर? तो आज के एडिटोरियल्स में इतना ही है। अब हम कल मिलेंगे, ठीक है, न्यू न्यूज़ एनालिसिस और एडिटोरियल्स के साथ।